अब दुख दूर भगेगा, होगी खुशियों की छाया। ना बचेगा संकट बाकी, होगी खुशहाल ये काया। कोई कष्ट नहीं अब बाकी होगा, मेरा जीवन अब संवरेगा। दिन मेरे भी सुधरेंगे जब गुरुजी का आशीर्वाद मिलेगा। पूज्य गुरुजी एक ही आशा, करना बेड़ा पार हमारा, हम पर भी कृपा करना, खुश हो संसार हमारा। जय गुरुदेव।
भाग्य दर्पण, उम्मीद की एक किरण।
जय श्री राम। मैं डॉक्टर अंकित त्यागी, आपका अपना Astrologer, Numerologist, Lal Kitab and Vastu Consultant, आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं। बुध का मेष राशि में गोचर। कहते हैं बुध को राजकुमार ग्रह कहा जाता है क्योंकि सूर्य का सबसे निकटतम ग्रह है और किसी भी व्यक्ति की तर्क शक्ति, गणित, संचार, लेखन, व्यापार, वाणी, इन सब का प्रतिनिधित्व बुध ही करता है। और बुध ग्रह एक बार फिर से अपना स्थानांतरण करते हुए जल तत्व की राशि मीन से मेष राशि में गोचर करेगा। वैदिक ज्योतिष के अनुसार बुध दूसरे ग्रहों के मुकाबले सबसे तेज गति से चलने वाला ग्रह होता है, जिसकी गो-, जिससे इसी वजह से केवल गोचर की जो अवधि है वो अन्य ग्रहों में सबसे कम होती है, बुध की गोचर की अवधि। इस कारण प्रत्येक राशि में लगभग 14 दिन तक ये स्थित रहता है। और अब यही बुध ग्रह देव 16 अप्रैल 2021 शुक्रवार के दिन रात्रि नौ बजकर पांच मिनट पर मीन राशि से मेष राशि में प्रवेश कर जाएंगे, गोचर करेंगे। और ये यहां पर 1 मई 2021 शनिवार सुबह पांच बजकर उनचास मिनट तक इसी राशि में स्थित रहेंगे। ऐसे में बुध के इस गोचर से हर राशि के जातक की जिंदगी में कोई ना कोई परिवर्तन जरूर आएगा। तो आइए विस्तार से जानते हैं बुध के इस गोचर का आपकी राशि पर क्या प्रभाव पड़ने वाला है। क्या बदलेगी आपकी किस्मत या फिर आपके सितारे ऐसे ही रहने वाले हैं? क्या पॉजिटिव होगा आपके साथ या कहां पर बरतनी होगी आपको सतर्कता? बात करेंगे मेष राशि से लेकर मीन राशि तक सारी बारह राशियों की। पहली राशि मेष राशि। आपके तीसरे और छठे भाव के स्वामी बुध आपके प्रथम भाव अर्थात आपकी ही राशि में गोचर करेंगे, अपनी ही राशि में गोचर करेंगे। तीसरे भाव के स्वामी बुध के लग्न में जाने से मेष राशि के जातकों को अनुकूल परिणामों की प्राप्ति होगी, क्योंकि बुध देव इस दौरान अब जो आपकी राशि है मेष, उसमें दिग्बली अवस्था में होंगे, जिसके चलते कार्यक्षेत्र पर आपको उत्तम फल प्राप्त होंगे। और इस दौरान कार्यस्थल पर आपके कार्यों के प्रति आप अधिक संगठित होंगे, संरचित होंगे, आपकी कार्यक्षमता बढ़ेगी और आपका जो कार्य प्रदर्शन है वो बेहतर होगा। शत्रुओं पर विजय हासिल करने में कामयाबी मिलेगी। मेष राशि के जो व्यापारी हैं उनकी मैं बात करूं तो बुध की यह स्थिति बहुत अच्छा बेनिफिट आपको देने वाली है, मुनाफा अच्छा होने वाला है। प्रेम संबंधों की बात करें तो शादीशुदा जातकों के लिए यह गोचर लाभदायक साबित होगा।
क्या उपाय करना है मेष राशि वाले जातकों को? हर बुधवार के दिन व्रत करें, हरी मूंग का दान किसी भी गरीब व्यक्ति को करें तो बेहतर होगा। वृषभ राशि, वृषभ राशि के वो छात्र जो उच्च प्राप्ति के लिए विदेश जाने के इच्छुक थे, उन्हें बुध के गोचर के दौरान शुभ समाचार प्राप्त होने की संभावना बन रही है, क्योंकि आपकी राशि के दूसरे और पांचवें भाव के स्वामी बुध आपकी राशि के बारहवें भाव में प्रवेश कर रहे हैं, जिसके चलते नौकरी और व्यापारी दोनों ही लोगों को, दोनों ही तरह के व्यक्तियों को अपने विदेश स्रोतों से संपर्क की मदद से अपनी आय में वृद्धि करने के बहुत से शुभ अवसर प्राप्त होंगे। बुध का यह गोचर आपके लिए वर्ष 2021 का सबसे अच्छा समय सिद्ध होने वाला है वृषभ राशि वालों के लिए। आप अपनी बुद्धि और ज्ञान के माध्यम से सम्मान, प्रतिष्ठा और लोकप्रियता अर्जित करने में भी सफल होंगे। इस अवधि के समय आपको भाग्य का भरपूर साथ मिलेगा। साथ ही व्यापारी जातकों को भी निवेश से जुड़ा कोई भी जोखिम उठाते समय अभी उसको गुप्त ही रखने की सलाह दी जाती है। क्या उपाय करना है वृषभ राशि वाले जातकों को? आपको बुध ग्रह की अनुकूलता पाने के लिए बुध की होरा के दौरान प्रतिदिन बुध के बीज मंत्र का जप करना बहुत ही लाभकारी रहेगा। मिथुन राशि, आपके लिए बुध का यह गोचर बहुत महत्वपूर्ण होने वाला है, बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि बुध अपनी ही राशि का स्वामी है और अब अपने इस गोचर काल में वो अप, आपके ग्यारहवें भाव में प्रवेश करेंगे। ग्यारहवां भाव हमारी आमदनी का भाव, हमारे आय का भाव है। इस गोचर से लाभ भी मिलते हैं, इसलिए इस भाव में बुध का गोचर आपके साहस और पराक्रम में वृद्धि करते हुए आपको पूर्व के किसी रोग से निजात दिलाने में मदद करेगा और आपका जो वर्क प्लेस है, जो आपका कार्य क्षेत्र है, वहां पर आपके इस गोचर के आपको सकारात्मक परिणाम मिलेंगे, आपके सकारात्मक प्रभाव उस पर पड़ेंगे, आपके संचार और संगठन कौशल को बढ़ाएगा ये, जिससे आपके वेतन वृद्धि या फिर ग्रोथ के चांसेस भी, प्रमोशन के चांसेस भी बन सकते हैं। आप अपने वर्क प्लेस पर बेहतर प्रदर्शन देने में सफल रहेंगे। बिजनेसमैन जो व्यक्ति हैं, इस समय अपने बेहतर संवाद कौशल और आकर्षक वाणी क्षमता से अपने व्यवसाय में अच्छे सौदा और अच्छे निवेशक अर्जित करने में सफल रहेंगे। क्या उपाय करना है मिथुन राशि वाले जातकों को? इस गोचर से लाभकारी परिणाम प्राप्त करने के लिए बुधवार के दिन विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ करें, आपके लिए बेहतर होगा। कर्क राशि की बात करेंगे। कर्क राशि के जातकों के लिए बुध का यह गोचर उनके कार्यक्षेत्र और करियर में अनुकूलता लेकर के आएगा, क्योंकि आपकी राशि के बारहवें और तीसरे भाव में जो तीसरे भाव के स्वामी, बारहवें और तीसरे भाव के जो स्वामी होंगे वो बुध आपके दसवें भाव में गोचर करेंगे।
और दसवां भाव कर्म का स्थान अर्थात प्रोफेशन का स्थान होता है। ऐसे में बुध के इस गोचर से आप कार्य क्षेत्र पर अपनी मेहनत और प्रयासों से इच्छा अनुसार फल प्राप्त करने में सक्षम होंगे। नौकरी वाले लोगों के लिए आपके अधीन जो आपके अंडर में लोग काम कर रहे हैं उनसे आपको पर्याप्त समर्थन मिलेगा, सहयोग मिलेगा, जिससे आप अपने सभी लक्ष्यों को समय से पहले ही प्राप्त करने में सफल हो जाएंगे। आपकी संवाद शैली का विकास होगा, आप लोगों से अच्छी तरह बात कर पाएंगे और उससे भी आपको मदद मिलने वाली है आपके कार्य क्षेत्र में। क्या उपाय करना है कर्क राशि वाले लोगों को? बुधवार के दिन भगवान गणेश की पूजा करें और उन्हें दूर्वा घास अर्पित करें, सब मंगलमय होगा। बात करेंगे सिंह राशि की। बुध का गोचर आपकी राशि से नौवें भाव में होगा सिंह राशि वाले लोगों के लिए, जहां वो आपकी राशि के स्वामी सूर्य और आपके दशम भाव के स्वामी शुक्र के साथ युति करेंगे। बुध की यह स्थिति बेहद मजबूत स्थिति की तरफ इशारा कर रही है, ध्यान दीजिएगा। इससे आपकी आय, धन और समृद्धि में बढ़ोतरी होने के पूरे पूरे योग बन रहे हैं। इससे आपका जीवन भी बेहतर होगा और मीन राशि से निकलकर मेष राशि में बुध का यह गोचर आपकी सुख सुविधाओं में भी अचानक से वृद्धि करेगा या वृद्धि की संभावनाएं बढ़ाएगा। साथ ही बिजनेसमैन लोगों के लिए गोचर काल से लाभकारी परिणाम प्राप्त होंगे। विशेष रूप से वो जातक या परिवार जो अपने पैतृक व्यवसाय से जुड़े हैं, उन्हें अपने व्यापार में विस्तार करने के बहुत से शुभ अवसर प्राप्त होंगे। स्वास्थ्य की बात करूं तो बुध की यह शुभ स्थिति आपकी सेहत को सकारात्मक दिशा देने का कार्य करेगी। क्या उपाय करना है सिंह राशि वालों को? मां या मां समान घर की महिलाओं से, जैसे बुआ, मासी, चाची से आशीर्वाद लें, उन्हें उपहार भेंट करें। इससे आपको बुध ग्रह के अनुकूल फूल फल जो है प्राप्त होंगे और आपका बुध अच्छे हो जाएंगे। कन्या राशि की बात करेंगे। कन्या राशि के लिए यह समय थोड़ा चुनौतीपूर्ण रहेगा, थोड़ा सा डिफिकल्ट रहेगा, थोड़ा सा फुल ऑफ डिफिकल्टीज रहने वाला है, क्योंकि आपकी राशि के स्वामी बुध इस गोचर के दौरान आपके आठवें भाव में प्रवेश करेंगे और चूंकि बुध आपके लगन के स्वामी होते हैं, इसलिए आपके लिए बुध का यह गोचर बहुत ही खास मायने रखता है। इसके साथ ही यह आपके दसवें भाव यानी कर्म भाव का स्वामी भी है और गोचर काल में आपके आठवें भाव में प्रवेश करेगा, जिससे आपको अपने करियर और अपने वर्क प्लेस यानी कार्य क्षेत्र में इच्छा अनुसार फलों की प्राप्ति करने में कुछ परेशानी आ सकती है, कुछ डिफिकल्टीज आ सकती हैं, कुछ दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है, कुछ ऑब्स्टेकल्स का सामना करना पड़ सकता है। इससे आपकी चिंता बढ़ेगी, आत्मविश्वास में कमी आएगी। आठवें भाव में बुध की यह स्थिति आपके स्वास्थ्य जीवन के लिए भी प्रतिकूल दिखाई दे रही है, इसलिए इस अवधि के दौरान आपको भी अपने स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखने की आवश्यकता होगी। क्या उपाय करना है ऐसे जातकों को? बुध के शुभ फल प्राप्त करने के लिए अपनी दाहिनी हाथ की छोटी उंगली में सोने या चांदी में अच्छी गुणवत्ता वाला पन्ना धारण करें, लेकिन किसी ज्योतिष को पहले कुंडली अवश्य दिखा लें तो आपके लिए बेहतर होगा।
बहुत बहुत आभार। बात की पहली छह राशियों की, अभी दूसरे पार्ट में हम बात करेंगे अगली छह राशियों की कि बुध का जो मेष राशि में गोचर है उसका बाकी की छह राशियों पर यानी तुला से लेकर मीन तक उन पर क्या प्रभाव पड़ने वाला है। अगर आपको हमारी ये वीडियोस पसंद आती हैं तो आप हमें जरूर सब्सक्राइब कर लें हमारा चैनल, बेल आइकन दबाना ना भूलें, हमारी वीडियोस लाइक करें और हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। बहुत बहुत आभार। अगली वीडियो में मुलाकात होती है आपसे, तब तक के लिए जय श्री राम।